सप्लाई से आ रही है, इसमें ए सी एल और ए सी एन, एक न्यूट्रल और एक फेस। जो रेड वाली होगी ना ए सी एल में लगा जाएगी, वो जो फेस होगा। ब्लैक वाली आपकी जो हमने यहाँ से स्विंग की ली थी ना, वो हम उठा के यहाँ ले लेंगे। स्विंग वाली, स्विंग का न्यूट्रल और बोर्ड सप्लाई का न्यूट्रल यहाँ आ गया, और मोटर और फैन मोटर और वाटर पंप का यहाँ आ गया न्यूट्रल। तो दोस्तों जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि इसका मैं फुल सेटअप लेके आऊँगा hi cool i का, तो लास्ट वीडियो में आपको मिल मिल गई होगी इसकी वीडियो, ठीक है। hi cool i की power pcb की प्राइस वगैरह सब चीज़ मेंशन थी, उससे पहले आपको मिली होगी इसकी वीडियो। अभी जैसा कि मेरे पास सारा इसका कंप्लीट सेटअप है, ठीक है। मेन सेटअप यही है, सेंसर सिस्टम। सेंसर में हमारे पास जैसे पूरी रिमोट रिमोट सब एडजस्ट है। चलिए अब शुरू करते हैं वन बाय वन। सबसे पहला दोस्तों ये मैं आपको दिखा दूं, ये इसकी सात पिन की key pcb है। connection हम साथ साथ करते रहेंगे और उसके साथ साथ ही मैं आपको पूरा सेटअप का चार्जेस भी बता दूंगा, क्या कॉस्ट पड़ जाती है। कई बार होता है पूरा सेटअप भी चेंज करना पड़, पड़ जाता है कई बार, ठीक है। ये हमारी key pcb है, ये आप देख सकते हो, इसकी वीडियो आपने देखी हुई है ऑलरेडी। तो सबसे पहले यहाँ पे बैक साइड देख लेते हैं, एक सेंसर का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। ये आप देख लिया है आपने वीडियो में, नहीं है तो एक बार मैं फिर बता देता हूँ। ये स्पीड सेक्शन हमारा हाई मीडियम लो, ऊपर एम्प्टी टैंक अलार्म है, एक इधर एम्प्टी टैंक अलार्म और इधर वाटर सिग्नल के लिए। ये एम्प्टी टैंक अलार्म की लाइट ये ब्लिंक होती है, ये अलार्म लगा हुआ है कूल के लिए, ऑन ऑफ के लिए, स्विंग के लिए, टाइमर के लिए, ठीक है। सब में एलईडीज लगी हुई है, मेंशन इसमें है नहीं है कि जैसे कूल पहले वाली pcb के अंदर मेंशन रहता था कूल, ये इस टाइप से जैसे कूल है, फैन है, स्विंग है, टाइमर वगैरह वगैरह, पावर इसमें मेंशन नहीं है। और ये हमारी power pcb है। तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं इसको रख, ये हमारा जो ब्रैकेट है ना, ये वाला पार्ट आप देख लेना, ये दो कट्स लगे हुए हैं, यहाँ पे भी आपको दो कट्स मिल जाएंगे। ये बड़ी दिक्कत होती है, ख़राब होने का बड़ा डर होता है इनका। ये देखिए, इसको हमने यूँ लेना है और ऐसे हमें बहुत हल्के हाथ से प्रेस कर लेना है अंदर, ठीक है। ये लग गया, ये हमारी key pcb अब अटैच हो गई है। जैसा ये कूलर के अंदर आप देखोगे ना तो इस टाइप से शो हो जाता है, power pcb गई नीचे और key pcb उसके ऊपर, ठीक है। अब ये हो गया हमारा वो खाली अभी key pcb और ये वो सेट हुआ अभी। उसके बाद हम जब पानी की सप्लाई जब ऑन होएगी तो उसके लिए हमारे पास ज़रूरी है वाटर लेवल सेंसर। इस सेंसर की वीडियो मैंने डाली है, रिपेयर कैसे करना है, और दो तीन वीडियो सेंसर्स की बनाई है, लेकिन उसमें से मैं जो मेन वीडियो है सेंसर वाली वो मैं डाल दूंगा, आप चेक कर लेना डिस्क्रिप्शन और आई बटन में। तो यहाँ पे भी एक ब्रैकेट आपको key pcb उसका सेंसर का मिल जाता है key pcb के पीछे। ये hi cool i में और डाइट में सेंसर पीछे होता है, वो भी key pcb के अंदर। तो ये वाला सेंसर है, यहाँ पे देख रहे हो आप, तो ये वाले जो आप देख रहे हो ना, ये ऊपर वाला पॉइंट है, ये जो उठा हुआ है, ये हमारा बैक साइड में जाएगा। इसको कि आप यहाँ पे रखना है आपको और यहाँ पे लगा लेना है, ठीक है, सिंपली लग जाएगा। अब ये हो गया। अब ये हमारा जब पानी के अंदर जाएगा ना सेंसर, ठीक है, इस वीडियो में हम पूरा connection समझ लेंगे hi cool i का, जिससे आपके सारे क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे और जो भी रह भी जाएगा तो मुझे कमेंट करके बता देना। ये हमारा पानी के अंदर गया, ये फिल हो गया, ठीक है। अब इसको रख लेते हैं। और ये हमारा लेटेस्ट वाला रिमोट, हालांकि इसकी मैंने पहले वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन आई बटन में लिंक डाल दूंगा, चेक कर लेना। प्राइस की भी बात कर लेंगे इसमें आगे जाके, ठीक है। अभी दोस्तों connection पहले समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो ना, ये वाला जो पॉइंट है, ये एच वाला, एम वाला और एल वाला, high medium low. Hi cool i के अंदर मोटर के अंदर चार वायर आती हैं, ठीक है। पहली आती है हमारी ब्लैक कलर की जो कि हाई स्पीड में लगती है, दूसरी आती है हमारी वाइट कलर की जो कि मीडियम स्पीड में लगती है, तीसरी आती है हमारी रेड कलर की जो लो स्पीड में लगती है। ब्लैक, वाइट, रेड। और उसके बाद इसकी ये मोटर की चार में से तीन हमने यहाँ लगा दी स्पीड की, न्यूट्रल की हमको अलग रख रहे हैं अभी, ठीक है। वो हम यहाँ ये जो कॉमन और एसीएन वाला है ना, ये आप देख रहे हो ऊपर कॉमन वाले में ऊपर वाले में लगा देते हैं एक। अब आ जाते हैं एस डब्ल्यू स्विंग की दो वायर होती है, एक यहाँ लगा दी हमने और एक स्विंग की जो न्यूट्रल है वो हम मोटर के संग यहाँ पे कॉमन में अटैच कर दी हमने, ठीक है। दूसरा हमारा कूल यानी कि पंप, पंप वाला हमने एक ये कूल में लगा दिया और उसका एक न्यूट्रल हमने ए सी एन में दे दिया। चाहो तो आप तीन भी कर सकते हो यहाँ पे, मोटर वाले के साथ और पंप वाले के साथ भी जोड़ सकते हो, पर हम उसको अलग रख रहे हैं क्योंकि स्क्रू इतनी जगह नहीं होती, दो वायर ही आ पाते हैं। उसके बाद ये टाइट हो जाता है, टूट भी जाता है कभी कभी। ये वाला जो पार्ट देख रहे हो ना ब्रैकेट, ये ज़्यादा कसने से टूट जाता है, इसलिए मैं दो ही वायर रख रहा हूँ उधर। और यहाँ पे एक लगा लिया। अब ये जो वायर है जो मेन पावर सप्लाई से आ रही है, इसमें ए सी एल और ए सी एन, एक न्यूट्रल और एक फेस। जो रेड वाली होगी ना ए सी एल में लगा जाएगी वो जो फेस होगा, ब्लैक वाली आपकी जो हमने यहाँ से स्विंग की ली थी ना वो हम उठा के यहाँ ले लेंगे। स्विंग वाली, स्विंग का न्यूट्रल और बोर्ड सप्लाई का न्यूट्रल यहाँ आ गया, और मोटर और फैन मोटर और वाटर पंप का यहाँ आ गया न्यूट्रल। बाकी के connection यहाँ हमने दे दिए, ठीक है। ये हमारे एकदम फर्स्ट क्लास हो गया connection. तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया सारे connection सेटअप hi cool i के, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रिमोट से। एक दो तीन चार पाँच, पाँच की इसके अंदर है दोस्तों, ठीक है। और ये आपका पावर का है जो बीच में है, जिससे ये लाइट ऑफ ऑन ऑफ होती है, और ये वाला आपका कूल का है जिससे हमारी ये वाली लाइट ऑन ऑफ होती है, ये वाला प्रेस करते हैं और ये रिमोट से होगा। तीसरा हमारा ये फैन का है, यहाँ पे ये रखा आपका, ठीक है, ये वाला आ गया, ठीक है, हाई मीडियम लो स्पीड का। चौथा हमारा यहाँ स्विंग का है, वो हमारे को यहाँ मिल जाता है स्विंग का, और यहाँ बटन से ये वाला है। टाइमर आपका ये मिल जाता है, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे, सात घंटे, ठीक है, ये हमें यहाँ मिल जाता है। दूसरी चीज़ दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं टोटल की, इसकी क्या कॉस्ट होती है, पहले सिंगल सिंगल की।
पाँच सौ नब्बे रुपये का दोस्तों रिमोट है ये, ठीक है। आठ सौ पचासी प्लस आठ सौ पचासी, ठीक है, साढ़े सत्रह सौ राउंड फिगर मान लेते हैं। तीन सौ रुपये का सेंसर है, दो हज़ार पचास और पाँच सौ नब्बे, मोटा मोटा दोस्तों आप समझो तो छब्बीस सौ पचास रुपये करीब आपका बिल हो जाता है। अब ये जो सारी चीज़ें आप एक दो तीन चार चीज़ें अगर आप लेते हो ना सर्विस सेंटर से, तो मैं आपको बताता हूँ, कई बार होता है सर्विस सेंटर वाले भी नेगोशिएबल कर लेते हैं। मैंने देखा अगर हम पूरा ये एक तरीके का सेंसर किट है जिसमें आपका वाटर लेवल सेंसर इंक्लूड है, key pcb है, power pcb है, रिमोट है। अगर दोस्तों ये कई बार होता है मोस्टली power pcb के अंदर प्रॉब्लम होती है ना, तो key pcb वैसे key pcb जल्दी ख़राब नहीं होती, तो बाई चांस मान के चल रहे हैं ख़राब है, तो वाटर लेवल सेंसर में भी प्रॉब्लम आ जाती है key pcb की वजह से। जो ये ब्रैकेट है ना पीछे, यहाँ पे आप जो देख रहे हो ये वाला, इस ब्रैकेट की वजह से उसके अंदर प्रॉब्लम आती है प्रॉब्लम। ये hi cool i का सेंसर सिस्टम है जिसके अंदर आपको ये अगर छब्बीस सौ पचास रुपए की, ये वैसे मैंने सिंगल सिंगल बताई है, नेगोशिएबल के ऊपर कंपनी को उसमें ज़्यादा बेनिफिट नहीं होता, क्योंकि आफ्टर मार्केट ये कोई भी प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है। वाटर सेंसर आप बना सकते हो लेकिन आफ्टर मार्केट symphony का नहीं मिलेगा, आप बना सकते हो। power pcb का आप एडजस्ट कर सकते हो, अगर कोई पार्ट खराब है तो इलेक्ट्रिकल पार्ट्स उसकी आईसी या मॉसफेट्स वगैरह ला के आप बना सकते हो। रिमोट को आप एडजस्ट नहीं कर सकते हो, बाहर आपको मिलेगा नहीं। ये दो चीज़ें आप एडजस्ट कर लो, लेकिन मैं बता रहा हूँ आफ्टर मार्केट इसलिए कंपनी का इसमें ज़्यादा इसमें प्रॉफिट देती नहीं। नेगोशिएबल कितना होगा छब्बीस सौ पचास का, तो आप पच्चीस सौ पचास मान लो या मोटा मोटा पच्चीस सौ मान लो, ढाई हज़ार रुपये का ये hi cool i का सेंसर है। तो अगर इतने पैसे देने के बाद अगर आप, हाँ अगर ये है कि अगर आपने दो तीन साल में अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आप लगाओ तो ठीक भी रहता है। इसमें आपको key pcb power pcb की वारंटी मिल जाती है छः महीने की, रिमोट की वारंटी रहती है दो महीने की, और सेंसर की वारंटी रहती है तीन महीने की, ये मिल जाता है। pcb मॉइस्चर की वजह से खराब होती है, चाहे वो एसी की हो चाहे वो कूलर की हो या किसी भी चीज़ की हो, मॉइस्चर की वजह से खराब होती है। और ar cooler के अंदर बहुत जल्दी मॉइस्चर बनता है। हालांकि मॉइस्चर एसी हम चलाते हैं उसमें बनता है, पर एसी के जो pcb होती है उसमें क्या होता है, जो ट्रांसिस्टर वगैरह होते हैं ना, मॉसफेट्स लगे होते हैं, वो रिपेयर हो जाती है। ये बहुत हो तो ये भी जाती है, ऐसा नहीं है कि नहीं होगी, हो ये भी जाएगी, लेकिन डिपेंड करता है आपको वहाँ पे इसके छोटे छोटे जो पार्ट्स है वो मिल पा रहे हैं कि नहीं मिल पा रहे। क्योंकि एसी के अंदर तो दोस्तों कॉमन है कि भाई हाँ ये फलाने नंबर का आईसी ख़राब है, ये ख़राब है, कैपेसिटर चेंज कर दो, या तो आप इसको एक बार चेक कर लो। जो मोस्टली मैंने देखा है कई बार होता है बंदे आठ दस साल से symphony का कूलर यूज़ कर रहे हैं, मैनुअल भी यूज़ करते हैं, रिमोट वाला भी, जैसे ये रिमोट वाला सेंसर वाला है, तो उनको लगभग आइडिया होता है, वो रिपेयर करवा लेते हैं। अदरवाइज जिनको नहीं पता तो दोस्तों उनके लिए तो खर्चा है ये ढाई हज़ार रुपये का सेटअप लग रहा है। सिंगल आपने लगवानी तो आठ सौ पचासी रुपये ये है। ये तो मैंने आपको खाली इसके सेंसर्स की प्राइस बताई है। सर्विस सेंटर से अगर आप टेक्नीशियन बनाते हो तब ये लगवाते हो ना, तब भी आपके चार सौ सत्तर लगेंगे। ऐसा नहीं है कि आपके कई बार एक कमेंट मेरे को आया था, एक key pcb चाहिए चार सौ सत्तर रुपये प्लस key pcb के उन्होंने पैसे दिए।
दस दिन बाद वो फिर कंप्लेंट करते हैं वाटर पंप की, तो फिर से उनसे चार सौ सत्तर रुपये ले। पहली चीज़ क्या होता है, जो सर्विस चार्ज होता है ना दोस्तों, वो बीस से पच्चीस दिन तक वैलिड रहता है एक बार का। उसके बाद आप बुलाते हो तो फिर से वो सर्विस चार्ज लग जाता है आपका। कंपनी का जो रूल है, मैं प्रोसेस है वो बता रहा हूँ आपको symphony का। तो उसमें आपका जो प्रोसेस है वो जैसे बीस से पच्चीस दिन हो गया, तो हम क्यों ना पहले ही श्योर कर लें कि भाई हमारा ये चीज़ें ख़राब है, हमें ये चीज़ें चेक करानी। बहुत से लोग क्या करते हैं, नियर बाय इलेक्ट्रिशियन जो भी होता है, भाई गर्मी का टाइम होता है, आदमी को नहीं बर्दाश्त होता कोई भी हो, तो वो बुला लेता है, चेक कर, कहता है भैया मैं इसको डायरेक्ट कर देता हूँ अभी, और डायरेक्ट के लिए आप ये इसको ऐसे ऐसे कर लेना, ठीक है। और कंपनी से होगा तो रिपेयर आपको फिर कंपनी का बंदा क्योंकि बाहर ये चीज़ें मिलती नहीं, उसको भी नहीं समझ में आता। और जो मैकेनिक कई बार इलेक्ट्रिशियन ऐसे बढ़िया होते हैं कि वो उसे रिपेयर भी कर देते हैं। तो फुल सेटअप मैंने बता दिया, आठ सौ पचासी की power pcb, आठ सौ पचासी key pcb, तीन सौ रुपये सेंसर, पाँच सौ नब्बे रुपये रिमोट, डिस्काउंट नेगोशिएबल करके ढाई हज़ार रुपये पूरा सेंसर सिस्टम मिल रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा इस सीजन का सबसे स्टार्टिंग का और अपडेट वाला जो hi cool I thirty one forty five hi cool I, एक है हाईकूल टी मैनुअल वाला, इसमें रोटरी स्विच होते हैं, ये आई है यानी कि सेंसर है। तो पूरा सेटअप हमने समझ लिया, connection समझ लिया, प्राइस समझ ली इसकी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। इससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं जल्दी आपसे अगली वीडियो में।